बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 के बारे में। क्या कह रहा है 21, ए बी सी डी किसी चक्रीय चतुर्भुज के शीर्ष है तो cos A plus cos B plus cos C plus cos D का मान क्या होगा। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि चक्रीय चतुर्भुज मतलब साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है उसके बारे में। तो क्या होता है देखिएगा, वो बना भी लेते हैं हम साथ ही साथ। चतुर्भुज है तो इसका मतलब चार भुजाओं वाली आकृति, ठीक है, और चक्रीय चतुर्भुज है तो ऐसा चतुर्भुज जो किसी वृत्त के अंदर आता हो उसे हम कहते हैं चक्रीय चतुर्भुज। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल मतलब चक्रीय चतुर्भुज के बारे में बात कर रहा है, तो चक्रीय चतुर्भुज मतलब चतुर्भुज जो चार भुजाओं से घिरा हुआ हो, चक्रीय चतुर्भुज मतलब जो एक वृत्त के अंदर आ रहा हो। तो ये हो गया आपके चक्रीय चतुर्भुज। ऐसा चतुर्भुज जिसके चारों शीर्ष बिंदु वर्टेक्स पॉइंट उस वृत्त, उस सर्कल की परिधि को, सरकमफ्रेंस को टच करते हो, उसे हम कहते हैं चक्रीय चतुर्भुज। ठीक है, नाम दे देते हैं जैसा कि प्रश्न बोल रहा है ए बी सी और डी। तो ये एंगल ए हो गया, ये एंगल बी, ये एंगल सी और ये एंगल डी हो गया। अब चक्रीय चतुर्भुज के लिए खास बात ये होती है कि जो विपरीत शीर्ष बिंदु होते हैं उनका योगफल 180 डिग्री के बराबर होता है। तो यहां पर क्या होगा, angle A plus angle C जो है वो बराबर angle B plus angle D जो है वो बराबर होगा 180 डिग्री के, क्योंकि ये चक्रीय चतुर्भुज का गुण होता है, उसकी प्रॉपर्टीज में आता है कि अपोजिट एंगल्स का सम जो है 180 डिग्री के इक्वल होगा। तो इसीलिए A plus सी और B plus D जो है इनका योगफल जो है वो किसके बराबर होगा, 180 डिग्री के। ठीक है, अब हम ले लेते हैं जो पूछा गया है उसमें। तो क्या पूछ रहा है आपको, आपको कह रहा है cos A plus cos B plus cos C plus cos D क्या होगा। तो निकाल लेते हैं जो पूछा गया है, cos A plus cos B plus cos C को हम क्या लिख सकते हैं, cos C को हम लिख सकते हैं, आप यहां से देखें तो 180 माइनस ए, क्यों, क्योंकि A और C मिलाकर 180 डिग्री है, तो केवल अगर C लिखना है तो क्या होगा, 180 माइनस ए हो जाएगा। तो इसे हम लिख सकते हैं C को cos C की वैल्यू लिख रहे हैं हम क्या, 180 माइनस ए प्लस क्या है cos D, तो इस cos D की वैल्यू भी हम क्या लिख सकते हैं, 180 डिग्री माइनस बी, तो cos D की जगह लिख लिया 180 माइनस बी, क्योंकि किसी ना किसी को तो चेंज करना पड़ेगा तभी इसकी वैल्यू निकलेगी। अब देखिए, अच्छा C और D को ही चेंज क्यों किया, A और B को चेंज क्यों नहीं किया? आप चाहें तो A और B को चेंज कर लीजिए जो कि C और D में आ जाएंगे, फिर इसको C और D ही लिखेंगे, फिर इनको चेंज नहीं करेंगे। तो क्या हो गया ये cos A तो एज it is आ गया, Cos B as it is आ गया। अब देखिएगा 180 माइनस थीटा है तो चतुर्थांश वाला कंसेप्ट देखते हैं हम। जैसे कि आपको पता है ये जीरो डिग्री, ये 90 डिग्री, ये 180 डिग्री, ये 270 डिग्री और ये फिर से 360 डिग्री। इसे बोलते हैं हम फर्स्ट क्वाड्रेंट, प्रथम चतुर्थांश, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये फोर्थ क्वाड्रेंट, मतलब चतुर्थ चतुर्थांश। यहाँ पर सभी धनात्मक होते हैं, यहाँ पर साइन और कॉसेक धनात्मक होते हैं, यहाँ टेन और कॉट धनात्मक होते हैं, और यहाँ सेक और हम बात करें कॉस जो है वो धनात्मक होते हैं। और हमेशा जो है 90 डिग्री और 270 डिग्री पर परिवर्तन होता है और 180 डिग्री और 360 डिग्री पर परिवर्तन नहीं होता, चेंजेस नहीं होता। कैसा परिवर्तन? साइन का अगर हम चेंज देखें तो किसमें होगा? साइन बदलता है कॉस में, टेन बदलता है कॉट में और सेक बदलता है कॉसेक, ठीक है। तो सबसे पहली बात ये 180 डिग्री है तो परिवर्तन तो नहीं होगा, आएगा तो कॉस ए ही वापस। अब प्लस का आएगा या माइनस का वो जरा हम देख लेते हैं। 180 माइनस ए मतलब 180 माइनस थीटा है, तो 180 माइनस थीटा मतलब कहाँ आ रहा है? दूसरे वाले में। तो दूसरे वाले में तो अगर हम देखें तो दूसरे वाले में साइन और कॉसेक धनात्मक होता है, जबकि ये तो कॉस है तो क्या होगा? ऋणात्मक, तो ये आएगा माइनस का कॉस। यहां पर अगर देखें तो कॉस 180 माइनस बी है, 180 है तो परिवर्तन तो नहीं होगा क्योंकि परिवर्तन 90 डिग्री और 270 डिग्री पर ही होता है, तो आएगा तो वापस कॉस बी ही, प्लस का आएगा या माइनस का। 180 माइनस बी मतलब 180 माइनस थीटा दूसरे में जा रहे हैं, तो दूसरे में तो साइन और कॉसेक जो होता है वो धनात्मक होता है, लेकिन ये तो कॉस है तो ये ऋणात्मक ही होगा। अब देख लीजिए जो पूछा गया उसका आंसर निकल चुका आपके आराम से। जो कट रहा है उसको काट के देख लेते हैं। Cos A plus cos A minus zero हो गया, cos B plus cos B minus zero हो गया, तो फाइनली इस पूरे क्वेश्चन का आंसर आ गया जीरो। तो ये था क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21। इसी क्वेश्चन नंबर 21 के साथ मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं आपका DigitalTyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है हम बात कर रहे हैं Rakesh Yadav Class Notes के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर चल रहा है त्रिकोणमिति और उसका पार्ट देख रहे हैं हम पार्ट नंबर 5, जिसका एक क्वेश्चन हम कर चुके हैं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन 22, देखिएगा। Sine 10 degree plus sine 20 degree plus sine 30 degree 40 degree 50 degree ऐसे करते हुए साइन 350 डिग्री तक जा रखा है और आपको पूछ रहा है इसका सम जो है, टोटल जो है वो क्या होगा। देख लेते हैं। इसको साइन 10 है तो वही लिखते हैं।
ये साइन 20 एज इट इज आ गया, ऐसे ही साइन 30 भी रहेगा और ऐसे ही ये सीरीज चलती रहेगी। अब देखिएगा साइन 340 डिग्री है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, साइन 340 डिग्री को मैं लिख सकता हूं साइन 360 माइनस 20, 360 में से 20 जाता है तो 340 डिग्री होता है, सही है। प्लस साइन 350 डिग्री है, इसको मैं लिख सकता हूं साइन 360 माइनस 10, तो 360 में से 10 जाता है तो 350 डिग्री होता है, बिल्कुल वही लिखा हुआ है ऊपर। चलिए अब हमारा आंसर आ चुका है, तो ये हो गया आपके, वैसे तो अब लिखने की जरूरत नहीं है, दिख रहा आंसर क्या आएगा, साइन 10, साइन 20, साइन 30, ऐसे गाड़ी चलती रह रही है जिनको हमने चेंज नहीं किया है, चेंज हमने किया है इनको। अब देखिएगा अभी अभी मैंने आपको बताया था कि 180 डिग्री और 360 पर परिवर्तन नहीं होता, तो इसका मतलब साइन 20 और साइन 10 ही वापस आएंगे, प्लस या माइनस के होंगे वो जरा हम देख लेते हैं। ये कह रहा है 360 माइनस 20 है, तो ये 0 डिग्री, ये 90 डिग्री, ये आपके 180 डिग्री, ये 270 डिग्री और ये वापस 360 डिग्री। तो 360 माइनस 20 और माइनस 10 है, मतलब 360 माइनस थीटा है, तो कहाँ आएंगे, इधर चौथे चतुर्थांश में, और चौथे चतुर्थांश में कॉस और सेक जो होता है वो धनात्मक होता है, ये तो साइन है तो ऋणात्मक होगा, तो इसका मतलब वैल्यू आ गई इसकी माइनस का साइन 20 डिग्री और ये आ गया माइनस का साइन 10 डिग्री। ठीक है, चलिए अब हमारा आंसर भी आ चुका है, ये माइनस साइन 10 डिग्री और ये आपके प्लस साइन 10 डिग्री, ये माइनस साइन 20 डिग्री, ये प्लस साइन 20 डिग्री, ये प्लस का साइन 30 डिग्री है तो यहाँ पर भी माइनस का साइन 30 डिग्री आ ही जाएगा, क्योंकि ये 350 है, ये 340 है, तो यहाँ कितना रहेगा, 330 रहेगा। तो 360 में से 30 कम करेंगे तो कितना होगा, 330, जो कि माइनस का साइन 30 दे देगा, फिर इस प्लस वाले से वो भी कट जाएगा। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर भी क्या आएगा, 0। ये था क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 23, देखिए जरा। If A plus B is equals to 90 degree, then find out the value of sin square A plus sin square B. देखिएगा ये क्वेश्चन करने से पहले आपको टोटल 7 पॉइंट्स जो है वो मैं लिखवा देता हूं कि कब दो कोणों का योगफल 90 डिग्री होने पर कौन-कौन सी कंडीशन हमेशा सेटिस्फाई होती है। देखिएगा दो एंगल है हमारे पास, जैसे कि थीटा 1 और थीटा 2। तो यदि थीटा 1 और थीटा 2 का योगफल जो है वो 90 डिग्री है तो क्या होगा हमेशा?
तो सबसे पहली बात होगी कि साइन थीटा वन किसके बराबर होगा, कॉस थीटा टू के। दूसरा इसी तरह से टेन थीटा वन बराबर होगा कॉट थीटा टू। ऐसे ही सेक थीटा वन बराबर होगा कॉसेक थीटा टू के। अगर दो कोणों का योगफल आपस में 90 डिग्री है तो साइन और कॉस की वैल्यू, टेन और कॉट की वैल्यू, सेक और कॉसेक की वैल्यू आपस में बराबर होती है। बस फर्क इतना है कि ये जो योग है कोणों का ये कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए। तीन चीजें ये होगी, टोटल सेवन बोला था मैंने आपको। आगे और देखते हैं, देखिएगा चौथा पॉइंट क्या आएगा कि जब दो कोणों का योगफल 90 डिग्री होगा तो चौथा पॉइंट ये है कि tan theta one multiply tan theta two वो हमेशा किसके बराबर होगा, एक। वैसे ही पांचवा पॉइंट देखें, cot theta one multiply cot theta two वो बराबर किसका होगा, एक के। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब दो कोणों का योगफल 90 डिग्री होता है तो टेन के दोनों कोणों का गुणनफल एक होता है और कॉट के दोनों कोणों का गुणनफल भी एक होता है। और साथ ही साथ साइन और कॉस आपस में बराबर होते हैं, टेन और कॉट आपस में बराबर होते हैं, सेक और कॉसेक आपस में बराबर होते हैं। बस शर्त यही है कि उनके कोणों का योगफल 90 डिग्री होना चाहिए। और कौन से दो पॉइंट रह गए, सात पॉइंट बोले थे, ये पांच आए हैं, तो छठा पॉइंट क्या है वो भी देख लेते हैं, देखिएगा जरा। छठा पॉइंट ये है कि sine square theta one plus sine square theta two इनका योगफल क्या होगा, एक होगा। वैसे ही लास्ट पॉइंट है कि cos square theta one plus cos square theta two जो है उसका योगफल भी कितना होगा, एक होगा। ध्यान रखिएगा एक सर्वसमिका होती है जो कि होती है क्या, sine square theta plus cos square theta equals to one. वो अलग है और ये अलग है। उसमें sine square theta plus cos square theta, sine और कॉस का एंगल एक समान होता है, कोण बराबर होता है, जबकि यहाँ पर एंगल अलग अलग है। और वहां sine square plus cos square होता है, या sine square plus sine square है और cos square plus cos square है। तो ये सात पॉइंट है जो कि आपको ध्यान रखने हैं, हमेशा सेटिस्फाई होंगे केवल और केवल एक ही शर्त होने पर, और वो शर्त ये है कि दोनों कोणों का योगफल कितना हो, 90 डिग्री। तो अगर योगफल 90 डिग्री हो गया तो इन सात में से कोई भी आप कंडीशन ले सकते हैं, सेटिस्फाई कर सकते हैं, आप डेरिवेशन के थ्रू कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली इसको यूज कर सकते हैं आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए।
आ जाते हैं अब हमारा जो अभी सवाल है उस पर। क्वेश्चन यही कह रहा है कि ए और बी दो कोण हो गए जिनका योगफल 90 डिग्री है, तो आपको ये बताना sine square A plus sine square B जो है उसका मान क्या होगा। तो यहाँ साफ साफ देख पा रहा हूं मैं, अगर थीटा वन थीटा टू का योगफल 90 डिग्री था, जिसको इसने बोल दिया है ए और बी, मतलब दो कोणों का योगफल 90 डिग्री है, तो साइन में उनका स्क्वायर करके ऐड करने पर वो हमेशा वैल्यू कितनी देगा, एक देगा। तो इसका आंसर हो गया वन। डायरेक्टली आप याद रख के बता सकते हैं, इन चीजों को याद रख सकते हैं। और आया कैसे वो देखना है तो वो हम देख लेते हैं, देखिएगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने की। आंसर तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं क्योंकि अब आपको पता चल गया है वैल्यू कितनी आनी है, वन आनी है। अब वो आ कैसे रही है वो देखना है तो वो जरा हम देख लेते हैं। देखिएगा sine square A plus sine square B, इसकी वैल्यू आपको पूछी जा रही है। चलिए, तो sine square A plus sine square B को मैं क्या लिख सकता हूं, 90 माइनस ए। कैसे, देखिए यहीं से बी की वैल्यू लोगे आप क्या होगी, 90 डिग्री माइनस ए, तो बस बी की जगह 90 डिग्री माइनस ए लिख दिया। चलिए ठीक है फिर, तो साइन स्क्वायर ए तो एज इट इज आ गया। अब 90 डिग्री है तो 90 और 270 डिग्री पर क्या होता है, चेंज होता है, तो साइन बदलेगा किसमें, कॉस में बदलेगा, तो आएगा तो कॉस स्क्वायर ए, प्लस का आएगा या माइनस का वो हम देख लेते हैं। 90 माइनस ए है तो 90 माइनस थीटा हो गया एक तरह से, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट प्रथम चतुर्थांश में चला गया जहां पर सभी धनात्मक होते हैं, तो ये भी धनात्मक आया। तो अब ये तो हमारी सर्वसमिका बन गई एक तरह से, sine square A plus cos square A, तो सर्वसमिका इसकी वैल्यू कितनी होती है एक, तो आंसर कितना आ गया एक। तो जैसा कि मैंने आपको कहा वो सेवन पॉइंट्स जो हमने अभी लिखे थे उससे इसका आंसर डायरेक्ट हम टिक कर सकते थे, और आया कैसे अगर वो समझना है तो ये डेरिवेशन एक तरह से आपके सामने है। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर 23। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 24 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है देखिएगा, वैसा ही कुछ है जैसा अभी हमने पढ़ा है। A प्लस बी जो है वो 90 डिग्री के बराबर है, तो साइन ए गुणा सेक बी का मान क्या होगा, तो ले लेते हैं इसको, साइन ए सेक बी है तो बी को मैं क्या लिख सकता हूं, यहां से बी का मान आ सकता है 90 डिग्री माइनस ए, तो ये लीजिए 90 डिग्री माइनस ए, ठीक है यहां तक। चलिए ये आ गया साइन ए।
ये गुणा का चिन्ह है, मल्टीप्लीकेशन एक तरह से। 90 डिग्री है तो क्या चेंजेस होंगे? 90 डिग्री है तो बिल्कुल चेंजेस होंगे। 90 और 270 पर बदलते हैं तो सेक बदल जाता है किसमें, कॉसेक में, तो आएगा कॉसेक ए, प्लस आएगा या माइनस वो जरा हम देख लेते हैं। 90 माइनस ए है तो 90 माइनस थीटा हुआ तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो सभी धनात्मक, तो ये धनात्मक में ही आएगा। तो आंसर आ गया आपका साइन ए, ये मल्टीप्लीकेशन का साइन कॉसेक को हम लिख सकते हैं एक बटा साइन, तो ये कैंसिल, तो आंसर आ गया आपके पास कितना, एक, क्योंकि कॉसेक और साइन एक दूसरे के इनवर्स होते हैं, वैसे ही सेक और कॉस एक दूसरे के इनवर्स होते हैं और टेन और कॉट भी एक दूसरे के इनवर्स होते हैं, तो इसका आंसर आ गया वन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 25, ए प्लस बी कितना है 90 डिग्री, टेन ए और टेन बी का मल्टीप्लीकेशन किसके बराबर होगा ये बताना। तो ये लीजिए tan A multiply tan B को मैं लिख सकता हूं 90 माइनस ए, बी को ही क्यों बदल रहे हैं, ए को क्यों नहीं बदल रहे हैं, आप चाहे तो ए को बदल लीजिए, ए को लिख लीजिए 90 माइनस बी, तो फिर ये टेन बी यूं का यूं रहेगा। चलिए ये आया टेन ए, 90 माइनस थीटा है तो 90 है तो क्या होगा, चेंज होगा, तो टेन किसमें चेंज होगा, कॉट में, तो ये आएगा कॉट ए। ठीक है, चलिए अब कॉट और टेन एक दूसरे के इनवर्स होते हैं तो कॉट को लिख सकते हैं वन अपॉन टेन, तो आंसर आ गया कितना, वन। यही आपको पूछा गया था जो कि फाइनली वन आ चुका है। ये था 25। नेक्स्ट देखते हैं 26 के बारे में। देखिए sine bracket three x minus six bracket close is equals to cos six x minus three bracket close. तो इसका मतलब साइन का ये एंगल कॉस के इस एंगल के क्या है, बराबर है। तो साइन और कॉस के कोण आपस में उसी समय बराबर होते हैं जब उन दोनों कोणों का योगफल कितना होता है, 90 डिग्री। अभी सेवन पॉइंट्स बताए थे, उसमें सबसे पहला पॉइंट ही यही था कि थीटा वन और थीटा टू जोड़ने पर अगर 90 डिग्री हो जाए तो साइन और कॉस की वैल्यू आपस में बराबर होगी। तो इसने बोल दिया है कि साइन का ये कोण और कॉस का ये कोण आपस में बराबर है, तो इसका मतलब इन दोनों कोणों का योगफल कितना है, 90 डिग्री है। तो ले लेते हैं ये कोण थ्री एक्स माइनस सिक्स, ले लेते हैं वो वाला कोण सिक्स एक्स माइनस थ्री, इनका योगफल कह रहा है 90 डिग्री है। तो हमें तो केवल x निकालना था, निकल चुका है वो तो। थ्री एक्स और ये सिक्स एक्स कितना हो गया, नाइन एक्स।
माइनस सिक्स माइनस थ्री कितना हो गया, ये हो जाएगा आपके माइनस का नाइन, उधर जाकर किसका हो जाएगा प्लस का, तो नब्बे में नाइन ऐड होगा तो नाइन्टी नाइन हो गया। एक्स निकालना था जो कि आ चुका है कितना ग्यारह डिग्री, और यही आपको पूछा गया था। ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 27 की हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.